हेलो स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है रोडोफाइसी का polisiphonia. ठीक है, रोडोफाइसी क्लास का polisiphonia algae. polisiphonia जो होता है वो एक रेड कलर का एल्गी होता है, इसे लाल शैवाल के नाम से भी जाना जाता है। ज़्यादातर ये मेराइन वाटर के अंदर पाया जाता है, लेकिन कुछ स्पीशीज जो होती हैं वो फ्रेश वाटर के अंदर पाई जाती हैं। बहुत कम स्पीशीज इसकी ऐसी होती हैं जो फ्रेश वाटर के अंदर पाई जाती हैं। इसके अंदर chlorophyll A, chlorophyll D, alpha, beta carotene present होते हैं। उसके अलावा इसके अंदर जेंथोफिल पिगमेंट पाया जाता है जो इसको कलर देने का काम करता है। रिजर्व फूड के अंदर इसमें फ्लोरिडियन स्टार्च होती है। उसके अलावा आर फाइकोसाइनिन और आर फाइको इरिथ्रिन नाम के इसमें फाइकोबिलिन्स पाए जाते हैं। अगर thallus की स्ट्रक्चर हम बाहर से देखेंगे तो thallus हमें रेड कलर का दिखाई देता है। इसकी जो सेल वॉल होती है वो बाहर से पेक्टोज की बनी हुई रहती है और अंदर से सेलुलोज की बनी हुई रहती है। ठीक है, आउटर जो सेल वॉल होती है वो पेक्टोज से बनी हुई रहती है, इंटरनल जो सेल वॉल होती है वो सेलुलोज से बनी हुई पाई जाती है। thallus अगर हम देखेंगे तो thallus हमें एक विंग लाइक स्ट्रक्चर जैसा दिखाई देता है, पंखनुमा संरचना के रूप में हमें thallus इसका दिखाई देता है। ब्रांच्ड होता है, बहुत सारी शाखाएं इसके अंदर प्रेजेंट होती है और फिलामेंटस होता है, यानी कि तंतु पाए जाते हैं, फिलामेंट लाइक स्ट्रक्चर होती है। रेड कलर का एल्गी होता है। हिटेरोट्राइकस होता है। हिटेरोट्राइकस होने का मतलब क्या होता है कि इसमें दो प्रकार की ब्रांच पाई जाती है या दो प्रकार के ब्रांचिंग सिस्टम इसके अंदर होते हैं। एक तो इसमें होता है प्रोस्टेट सिस्टम और दूसरा होता है इसमें इरेक्ट सिस्टम। प्रोस्टेट सिस्टम जो रहता है वो पोलीसाइफोनेसी नेचर का होता है। पोलीसाइफन का मतलब क्या होता है कि इसमें बहुत सारी ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर पाई जाती है। ठीक है, साइफन का मतलब क्या होता है ट्यूब्स, और पोली का मतलब होता है बहुत सारी। तो पोलीसाइफन का मतलब क्या हो गया कि बहुत सारी ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर देखने को इसमें मिलती है। उसके अलावा ये जो प्रोस्टेट सिस्टम होता है वो वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन के अंदर हेल्प करता है, कायिक जनन के अंदर हेल्प करता है। दूसरा होता है इरेक्ट सिस्टम। इरेक्ट सिस्टम भी कैसा होगा, पोलीसाइफोनी नेचर का होता है। इसमें भी बहुत सारी ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर पाई जाती है और ये राइजोइड्स के द्वारा फिक्स रहता है। यहाँ पे इसमें राइजोइड प्रेजेंट होते हैं और ये क्या होगा, राइजोइड के द्वारा स्थिर रहता है, स्टेबल रहता है। जो इरेक्ट सिस्टम होता है उसमें दो प्रकार की ब्रांचेज पाई जाती है। एक तो ब्रांच ऑफ लिमिटेड ग्रोथ होती है, दूसरा ब्रांच ऑफ अनलिमिटेड ग्रोथ होती है। सीमित वृद्धि की शाखाएं और असीमित वृद्धि की शाखाएं। इसका जो मेन एक्सिस होता है, मेन एक्सिस कैसा रहेगा, मल्टी सेलुलर, बहुत सारी कोशिकाओं से बना हुआ रहता है। ऊपर की जो ब्रांचिंग होती है वो ब्रांचिंग होती है यूनिसीरेट। यूनिसीरेट होने का मतलब क्या होता है कि इस प्रकार की ब्रांच रहती है, एक एक सेल की बनी हुई ब्रांच रहेगी। ठीक है, इसके अंदर एक एक सेल्स प्रेजेंट होती हैं, तो एक एक सेल की ब्रांचिंग इसके अंदर पाई जाती है। इस ब्रांच को हम बोलेंगे ट्राइकोब्लास्ट। ठीक है, इस सेल को क्या बोलेंगे, ट्राइकोब्लास्ट बोलते हैं। तो ये तो था इसका बाहर से दिखने पे ये कैसा दिखाई देता है। अब हम देखेंगे इसकी सेल की इंटरनल स्ट्रक्चर कैसी होती है, अंदर से देखने पे जो सेल होती है वो कैसे दिखाई देती है।
तो इंटरनल स्ट्रक्चर में इस प्रकार का ये दिखाई देता है, ठीक है। ये इसकी ब्रांच होती है जिसे हम क्या बोलेंगे, ट्राइकोब्लास्ट बोलते हैं। एक एक सेल की बनी हुई ये रहती है। दूसरा, इसमें बहुत सारी ट्यूबलाइक स्ट्रक्चर पाई जाती हैं। दो प्रकार के साइफन इसके अंदर प्रेजेंट होते हैं। जो परिधि के ऊपर जो साइफन पाए जाते हैं उन्हें हम बोलते हैं पेरिफेरल साइफन, ठीक है। परिधि के ऊपर जो ट्यूबलाइक स्ट्रक्चर मिलेगी उसे हम क्या बोलेंगे, पेरिफेरल साइफन बोलते हैं। और सेंटर में जो ट्यूबलाइक स्ट्रक्चर हमें देखने को मिल रही है उन्हें हम बोलते हैं सेंट्रल साइफन। इनमें पेरिफेरल जो साइफन होता है उसे पेरिफेरल सेल्स भी इसके अंदर पाई जाती हैं, और जो सेंट्रल साइफन होता है उसके अंदर सेंट्रल सेल प्रेजेंट होती है, ठीक है। जो पेरिफेरल कोशिकाएं होती है वो थोड़े छोटे आकार की होती है, साइज इनकी कम होती है। उसके अलावा इसमें जो सेंट्रल सेल होती है उसके अंदर एक न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है, जबकि जो पेरिफेरल कोशिका होती है या जो पेरिफेरल सेल होती है उसके अंदर दो न्यूक्लियस पाए जाते हैं, दो केंद्रक पाए जाते हैं। और क्रोमेटोफोर जो रहता है वो बिखरी हुई अवस्था के अंदर पाया जाता है, यहाँ वहाँ पड़ा हुआ रहता है, ठीक है। उसके अलावा जो पेरिफेरल साइफन या जो सेंट्रल साइफन होता है या फिर पेरिफेरल सेल या जो सेंट्रल सेल होती है, दोनों के बीच में एक कनेक्शन होता है जिसे हम बोलते हैं प्लाज्मोडेस्मेटा, ठीक है। प्लाज्मोडेस्मेटा के द्वारा दोनों सेल्स जो रहती हैं वो एक दूसरे से कनेक्ट रहती है, जुड़ी हुई पाई जाती है। तो ये तो था इसका इंटरनल स्ट्रक्चर। अब हम देखेंगे इसका रिप्रोडक्शन, ठीक है। तो दो तरह के रिप्रोडक्शन इसमें देखने को मिलते हैं। तो रिप्रोडक्शन देखने से पहले हम देखते हैं इसकी लाइफ साइकिल कैसे होती है। रिप्रोडक्शन से पहले इसकी लाइफ साइकिल देख लेते हैं। तो दो टाइप के रिप्रोडक्शन इसमें होते हैं, एक इसमें एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, दूसरा इसमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है। एसेक्सुअल जो रिप्रोडक्शन होता है वो इसका thallus से स्टार्ट होता है, जिसे हम बोलते हैं टेट्रास्पोरोफाइट, ठीक है। जो thallus होता है उसे हम क्या बोलेंगे, टेट्रास्पोरोफाइट बोलते हैं। और ये डिप्लॉयड होता है। ये टेट्रास्पोरोफाइट जो रहता है उससे क्या बनेगा, टेट्रास्पोरेंजिया बनती है, ठीक है। टेट्रास्पोरोफाइट से क्या बनेंगे, टेट्रास्पोरेंजिया, ये भी डिप्लॉयड होते हैं। टेट्रास्पोरेंजिया के अंदर मियोसिस डिवीजन होगा जिससे टेट्रास्पोर बनते हैं, ठीक है। मियोसिस होने से क्या हो जाते हैं, ये जो टेट्रास्पोर होते हैं ये हैप्लॉइड हो जाते हैं, अगुणित हो जाते हैं। चार टेट्रास्पोर यहाँ पर बनते हैं। चार में से जो दो टेट्रास्पोर होते हैं वो क्या काम आते हैं, वो मेल का गेमेटोफाइट बनाएंगे, और जो दो टेट्रास्पोरोफाइट होते हैं वो फीमेल का गेमेटोफाइट बनाते हैं। तो एक स्टेज तो इसके अंदर आती है टेट्रास्पोरोफाइट, दूसरी स्टेज इसके अंदर आती है गेमेटोफाइट, ठीक है। दूसरी स्टेज कौन सी आएगी, गेमेटोफाइट। अब जो मेल और फीमेल के जो गेमेटोफाइट होते हैं, जो फीमेल का गेमेटोफाइट होता है उससे बनता है कार्पोगोनिया। ये कैसे होते हैं, हैप्लोइड होते हैं, ठीक है, अगुणित होते हैं, हैप्लोइड होते हैं। और जो मेल का जो गेमेटोफाइट होता है उससे बनते हैं स्पर्मेटेंजिया, ठीक है। फीमेल से क्या बनेंगे, कार्पोगोनिया, मेल से क्या बनेंगे, स्पर्मेटेंजिया। दोनों ही हैप्लोइड होते हैं। कार्पोगोनिया से एग का फॉर्मेशन होता है और स्पर्मेटेंजिया से स्पर्मेशिया का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। यहाँ पे ये एग भी हैप्लोइड होता है, स्पर्मेशिया भी हैप्लोइड होता है।
दोनों में फ्यूजन होगा, ठीक है। फ्यूजन के बाद में इसमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन शुरू हो जाती है। फ्यूजन से जाइगोट बनेगा, जाइगोट जो होता है वो डिप्लोइड होता है, द्विगुणित होता है। जाइगोट में डिवीजन होगा और क्या बनेगा, कार्पोस्पोरोफाइट, ठीक है। तो ये थर्ड स्टेज यहाँ पे आ जाती है, कार्पोस्पोरोफाइट, ये डिप्लोइड होता है। तो तीन तरह के प्लांट इसमें देखने को मिलते हैं, पहला टेट्रास्पोरोफाइट, दूसरा गैमेटोफाइट और तीसरा कार्पोस्पोरोफाइट। कार्पोस्पोरोफाइट जो होता है वो डिप्लोइड होता है। कार्पोस्पोरोफाइट से क्या बनेंगे, कार्पोस्पोरेंजिया, ये भी डिप्लोइड होते हैं। कार्पोस्पोरेंजिया से कार्पोस्पोर बनते हैं, ये भी डिप्लोइड होते हैं। और कार्पोस्पोर से वापस क्या बनेगा, टेट्रास्पोरोफाइट प्लांट बन जाता है। तो इस तरह से इसका लाइफ साइकिल जो रहता है वो चलता रहता है। अब हम देखेंगे इसके अंदर एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन कैसे होता है। तो ये इसका मेन एक्सिस है। मेन एक्सिस के अंदर बहुत सारी पेरीसेंट्रल सेल्स रहती हैं और बहुत सारी सेंट्रल सेल पाई जाती है। तो यहाँ पे जो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है वो पेरीसेंट्रल सेल से शुरू होता है। पेरीसेंट्रल सेल जो रहती है वो टेट्रास्पोरेंजियल इनिशियल की तरह काम करती है, ठीक है। पेरीसेंट्रल सेल टेट्रास्पोरेंजियल इनिशियल की तरह काम करेगी। इस सेंट्रल, इस पेरीसेंट्रल सेल के अंदर वर्टिकल डिवीजन होते हैं, ठीक है। बहुत सारे इसमें वर्टिकल डिवीजन होते हैं जिससे दो सेल बनेगी। इस एक सेल में डिवीजन होगा और इससे क्या बनेगी, दो सेल बनती है। एक इससे बनेगी स्पोर मदर सेल, दूसरी इसमें बनेगी कवर सेल। जो कवर सेल होती है वो डिवीजन करती रहती है और वो कवर बनाने का काम करती है। तो एक बार इसको हम छोड़ देते हैं। स्पोर मदर सेल डिवीजन करेगी और डिवीजन करके क्या बनाती है, ये देखो, ये यहाँ पे स्पोर मदर सेल है। हम इस स्पोर मदर सेल में डिवीजन को देखते हैं तो स्पोर मदर सेल में ट्रांसवर्स डिवीजन होते हैं, अनुप्रस्थ विभाजन हो गए, जिससे दो सेल बनेगी। एक को हम बोलेंगे स्पोरेंजियल सेल, दूसरी को हम बोलेंगे स्टॉक सेल। जो स्पोरेंजियल सेल होती है उसमें मियोसिस डिवीजन होगा। स्पोरेंजियल सेल में मियोसिस डिवीजन होगा, जिससे क्या बनेंगे, चार टेट्रास्पोर बनते हैं, ठीक है। इससे क्या बनेंगे, चार टेट्रास्पोर बनते हैं, या ये बोल दो कि चार न्यूक्लियस बनते हैं। स्पोरेंजियल सेल में डिवीजन होगा, डिवीजन से चार न्यूक्लियस बनते हैं। ये न्यूक्लियस अपने चारों तरफ में जो साइटोप्लाज्म होता है उसको लपेट लेते हैं, ठीक है। और क्या बनाएंगे, चार टेट्रास्पोर बनाते हैं। चार टेट्रास्पोर बनाएंगे, जिनमें से तीन जो टेट्रास्पोर होते हैं वो आगे की तरफ रहते हैं और एक जो टेट्रास्पोर होता है वो पीछे की तरफ रहता है, वो दिखाई नहीं देता है, ठीक है। तो ये बने चार टेट्रास्पोर। अब ये जो चार टेट्रास्पोर होते हैं ये क्या करेंगे, डिवीजन करेंगे और डिवीजन से क्या बनाते हैं, दो तो मेल के गेमेटोफाइट बनाते हैं और दो क्या करेंगे, फीमेल के गेमेटोफाइट बनाएंगे। दो मेल के गेमेटोफाइट बनाते हैं और दो फीमेल के गेमेटोफाइट बनाते हैं। अब यहाँ से फिर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन शुरू हो जाता है। मेल के गेमेटोफाइट होते हैं ना, उसके ऊपर आगे स्पर्मेटेंजिया और क्या बनेंगे, कार्पोगोनिया, ठीक है। इन दोनों गैमेटोफाइट के ऊपर क्या बनेंगे, मेल के ऊपर स्पर्मेटेंजिया बनते हैं और फीमेल के ऊपर क्या बनेंगे, कार्पोगोनिया बनते हैं। तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, एक बार मैं इसको रिपीट कर देता हूँ, ठीक है। तो ये इसका मेन एक्सिस होता है। मेन एक्सिस में बहुत सारी पेरीसेंट्रल सेल प्रेजेंट होती है। पेरीसेंट्रल सेल में वर्टिकल डिवीजन होता है। जो पेरीसेंट्रल सेल होती है वो टेट्रास्पोरेंजियल इनिशियल की तरह काम करती है। इस सेल के अंदर बहुत वर्टिकल डिवीजन होंगे, दो सेल बनेगी, ऊपर की तरफ में मदर सेल बनती है और एक इसमें कवर सेल बनती है। कवर सेल लगातार डिवीजन करती रहती है। जो सब स्पोर मदर सेल होती है उसमें ट्रांसवर्स डिवीजन होते हैं, जिससे दो सेल बनेगी, स्पोरेंजियल सेल और एक बनेगी स्टोक सेल, ठीक है। स्पोरेंजियल सेल में क्या होगा, मियोसिस डिवीजन होगा। तो एक सेल से चार न्यूक्लियस बनेंगे या एक सेल से चार सेल बनती है। ये चारों सेल जो रहती है वो अपने चारों तरफ क्या करेगी, साइटोप्लाज्म को लपेट लेती है और टेट्रास्पोर के अंदर कन्वर्ट हो जाती है। टेट्रास्पोर जो रहते हैं वो हैप्लोइड होते हैं। अब टेट्रास्पोर से क्या बनेंगे, डिवीजन होगा, चार टेट्रास्पोर बनते हैं तो दो के दो टेट्रास्पोर से तो मेल गैमेटोफाइट बनेगा और दो टेट्रास्पोर से फीमेल का गैमेटोफाइट बनता है। अब आगे इसमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन शुरू हो जाते हैं। तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। यहाँ पे ये जो चार सेल बन जाती है ना, यहाँ पे स्टॉक सेल भी रहती है और ये कवर सेल, कवर सेल जो रहती है ना बाहर का कवर बनाने का काम करती है, ठीक है। और जो स्टॉक सेल रहती है वो वृंत बनाने का काम करती है। तो यहाँ पे एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन कंप्लीट हो जाता है। नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कैसे।